देखो, semiconductor दो टाइप के हैं, intrinsic semiconductor और extrinsic semiconductor intrinsic semiconductor, pure semiconductor को बोलते हैं, pure किसे बोलते हैं, यह pure है सारे atom अगर germanium के हैं, तो सारे के सारे ही germanium के हैं अगर मैं इसमें से एक भी atom replace करके aluminium कर दूँ, तो मैंने impurity add कर दी इसमें तो यह क्या बन गया, extrinsic, तो intrinsic का मतलब pure, extrinsic का मतलब impure, clear रहां तक, तो intrinsic semiconductors, whole semiconductor है, जो की basically क्या है, pure A की atom का बना हुआ है, उसमें कोई भी impurity नहीं है, और extrinsic semiconductor, जैसे मैंने बोल दिया pure germanium, extrinsic semiconductors के अंदर basic, यह मैं बादे समझाओंगा क्या चीज़ है, तो यह सब करेंगे, extrinsic semiconductors बनाने के लिए, पहली बात हम impure चाहते क्यों है, चाहिए बना बनाया मिलता है, नहीं, बना बनाया नहीं मिलता, हम जान बूज के उसमें impurity add करते हैं, हम चाहते हैं कि वो impure हो, इससे उसकी बादा करता है, तो हम चाहते हैं कि वो क्या बने, impure, impure करने के लिए मिले को doping करनी पड़ती है, बाहर से impurity को मिलाना पड़ता है, इस process को doping बोलते हैं, जब आप doping करते हैं, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपके पास सारे germanium हैं, एक आँख बंद करके आपने iron का डाल द जैसे कि एक ऐसा atom डाल दिया, जिसका size बाकी germanium से बिलकुल match नहीं कर रहा, तो defect है, यह नहीं होना चाहिए, एक ऐसा atom से आपने इसमें impurity add करनी है, जिसका size production के साथ match करता हो, ऐसा नहीं डालना चाहिए, जो अपने electron share करने को राजी नहीं है, वो कहते है, sharing करते हैं, bond बना जालूँगा, अब डाला ही डोपेंट, खाली छोड़ दिया, यह भी problem है, मैं मैं मेशे example देता हूँ, इस class में plus two के student बैठे है, इसके अंदर plus one का student बिठा देंगे, तो भी चलेगा, वो समझ आएंगी बाते है, इसके अंदर एक साल ऊपर किसी drop किया, वो भी चल जाएगा इसमें, पर तुम कहो कि इसमें पांस साल बात का एक डॉक्टर बिठा देंगे, चले लेक्टर सुनता है, मैं नहीं इनके बात करता, तो फिट structure खराब हो गया, class का, तो वो डोपेंट नहीं चलेगा, तो डोपेंट चलेगा, एक माइनस एक प्लस चले जाता है, ठीक है, त जिसमें impurity को इसमें मिला दिया जाता है, controlled manner में, कितना controlled, एक डोपेंट डाला जाता है, 10 की पावर 10 एटम में, जर्मेनियम के 10 के पावर 10 एटम है, वो में एक डोपेंट डाला, इतनी की impurity डालनी है, इसे ज़्यादा है डालनी है, अब जब हमने डोपिंग कर दी, तो डो garyc. stream semiconductor को क्या बोलते है, extrinsic, pure को क्या बोलते थे, intrinsic, impure को क्या बोलते है, extrinsic, extrinsic, impure semiconductor दोटाइप कहा है, एक P-type और एक N-type semiconductor, एक N-type हो गया और एक P-type semiconductor है, तो extrinsic semiconductor में N-type क्या होता है, एंट थैप सेमिकनुक्टर से महिनन प्योर से finishMr. बेवेड प्योर से-घ्र रबेशन बना हुआ है फोर वालिच से हूं इस डोंपर दोपीग की कंट्रोल अमांक उठीड करो पेंटाव्ड इंटम तो आपने अईटम क्या डाला इसमें थैर्विनियम mayoría है silicon में pentavalent pentavalent का मतलब जिसके पास 5 electrons है और जैसे bismut antimony phosphorous arcenic यह सब pentavalent है तो silicon silicon में एक डाल दो तो ये p type हो जाएगा जाएगा इसके पास 5 है तो अगर 5 इसके पास electrons है तो होगा क्या कुछ ऐसा होगा देखो अगर 5 है electrons तो silicon और टोन के पास तो चार है तो यह चार के साथ तो शेरिंग कर लेगा प्रोशियों के साथ सिलिकॉन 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 एक के साथ नहीं कर पाएगा किंड़ा एक फाल्तु है तो एक फाल्तु ये इसके इर्द गूम सकते हैं क्योंकि आर्सेनिक का ये आर्सेनिक का कॉंट्रिविशन है लेकिन इसने ये कमिट्मेंट की देखो दर मैं हूं तो आर्सेनिक का तो मैं आर्सेनिक के आसपास गूमूंगा और मैं बहुत दूर गूमूंगा क्यों मैं फ्री हूं लेकिन इतना है अगर बाहर से अनर्जी ना मिली तो कोई टेंशन से ओई हिologist में तिसाथ ही रहूंगा तो लेकिन function band में नहीं है और ना हिए पूरी तरह in balance band में होने का मतलब बाँड बनाना और connection का मतलब बिल्कुल free होना अब ना को फृफिये और ना हिरे बऔर हैं ओई ये तो कुछ सम्झो forward energy gap के लिए ये तो वह हाल हो गया कि जैसे suppose करो यहां पर imagine करो यह class लग रही है चलो market में class लग रही है यह चलो यहीं वे class लग रही है और energy gap बहुत कम है और इतना है कि अगर हलकी से energy मिली तो सारे भाग सकते हैं और मालो यह classroom जो है silicon का नहीं arsenic का है तो आर्ष्यानिक में सारे पिठा दिये सबके शेरिंग करके बैठा हूं में लेकिन एक फालतु है मेरे पास एक फालतु को सीट्वे में दिनी बैठने के लिए तो यह बैड़े बैंट का पार तो बना नहीं तो उसको का कि काम कर तो दूर याकर ख़ड़ा हो जाते energy level इन से पर अब वो गयता है जी मार्केट घूम लूँ नहीं मैंने का मार्केट नहीं तो पंडक्शन बैंड में नहीं है तो तुम इनी क्लास का भी बंदा अगर तेरे को कोई बाहर से इनर्जी मिल गई फिर तुजा जहां जाने तो जब तक उसको नर्जी नहीं मिली वह यहां ख़ड़ा रहेगा फॉर बड़े नर्जी गैप में जबकि नर्जी गैप में खड़ना लाउड नहीं था बिल्कुल याद करो पर इस केस में डोपिंग के केस में वह खड़ सकता है और कां खड़ेगा मालूम है बिल्कुल ही कंडुक्शन बैंड के करीब जाके खड़ा है क्योंकि मेरे से तो बहुत तूर चला गया पर प्रॉब्लम ही है कि वह घूम भी नहीं सकता तो इसको घूमने के लिए चाहिए एनर्जी चाहिए तो इसलिए यह बोलेंगे कि वह आ पॉलम में क्या है क्या इसमें डोनेट्के लिया एक लिखरान को डोनेट किया तो हि azunac अब नेंश्ट नाइब से अटне डख्तर में क्या करेंगि सबी जो प्यूर सिलिकॉन या प्यूर आपका सेमिक अन्डुक्तर रहे मतफा जिसके पास केवल थीpower या पाँच वालय पेंटावेलेंट था वो हूं यू आ उल्ट बनाएगा और तीन वालय ट्राइवलेंट बनाएगा त्राइवलेंट एंटा। मिल इत्राइबमगी त्राइवलेंट लो पर ये 2017 इसकी अे समझ से हैं कि जब ये तो P type क्या create करता है positive hole create करता है N type क्या contribute करता है electron contribute करता है वो donor है और P type का दूसरा नाम है acceptor type semiconductor क्योंकि hole accept करता है electrons को तो इसका नाम है acceptor type semiconductor अब इससे hole से क्या हुआ परोस के electron ने देखा होल खाली है अपनी जगा यहां बैठ गया attract हो गया अपनी जगा hole बना गया परोस के electron होल खाली है यहां के बैठ गया अपनी एक होल बना गया तो hole की movement start हो जाती है in valence band अब देखो ना चाहे electron की momentum conduction band में या hole की momentum balance band में दोनों के दोनों electricity में contribute करते हैं चाहे hole move करे चाहे electron move करे इससे भी electrical conductivity बढ़ती है electricity ज्यादा कंड़क्ट करेगा यह तो फाल्तू electron का होना या फाल्तू hole का होना दोनों के दोनों फाइदेमंदा electricity को कंड़क्ट करवाने के लिए इस लिए doping की जाती है तो यह point समझ में आ रहा है P type semiconductor क्या चीज है इसमें ठीक अब इसके अंदर कुछ important चीज है जो मैं बनाने जा रहा हूं बना भी रखिए और यह इसको समझते हैं क्या बनाया हुआ है तो हमने अभी क्या किया हमने इसमें तीन टाइप दो टाइप के semiconductor पड़े एक intrinsic और एक extrinsic तो यह मेरा यह मेरे type of semiconductors है type of semiconductors के अंदर इसका जो नाम है इसका नाम है intrinsic intrinsic pure इसका नाम है n type impure इसका नाम है p type impure ठीक है यह देखा अब इसको energy level से समझते हैं यह important है energy level से यह इसका valence band है यह इसका conduction band है conduction band है valence band है valence band है conduction band है ऐसे तो इसके अंदर यह valence band है यह conduction band है यह valence band है यह conduction band है यह valence band है और यह conduction band है ठीक है और यह इसके energy levels है यह valence band के energy levels है यह conduction band के energy levels है कुछ ऐसे यह लो ठीक है यहां तर अब इसके अंदर सबसे पहली जीर यह देखनी है इसके अंदर माल लो कुछ electron से valence band में 0 Kelvin के उपर को electron conduction band में नहीं है क्योंकि semiconductor के electron conduction band में होती नहीं 0 Kelvin ठीक अब माल लो मैं intrinsic की बात कर रहा हूं मैंने temperature बढ़ा दिया temperature बढ़ाने से यह electron उपर गया hole उपर गया अपनी जगा hole उपर गया अपनी जगा hole तो कितने free electron conduction band में आगे 3 कितने hole generate कर गे valence band में 3 तो मैं बोल सकता हूं number of electrons and number of holes दोनों में बरापर है ठीक है आतल तो इसके अंदर यह बोला जा सकता है कि intrinsic के अंदर number of electrons and hole बरापर है electron किसके अंदर free electron conduction band में और holes किस में valence band में यह बरापर है ठीक और कभी कभी इसको number density भी बोलते है number of electron per unit volume number of holes per unit volume number density बरापर है तब इसको छोटे answer ही प्रजेंट करते हैं कि अब बात करते हैं एंड टाइप एंड टाइप के अंदर फालतू electron है यह साथ electron तो मैंने वैसी लिए जो अल्रेडी थे इसके यह देखो यह diagram तो इसका ही है पर इसके अंदर क्या हमने मिला रखी है डोपेंट, pentavalent, pentavalent में क्या एक फालतू electron है मालो मैंने तीन pentavalent मिला दिये इसमें और तीन pentavalent की वज़े से हुआ क्या तीन electron fall to its में डाल दिये पर वो electron बंदे नहीं हुए वो electron बंदे नहीं हुए बस वो त्यार है भागने के लिए कि बस energy मिले और मैं conduction band में भाग जाओं तो वो almost किसके नजदीक खड़े है, conduction band के नजदीक खड़े है और ठीक है यहीं पर खड़े हैं, हलकी से energy मिली तो यहां भाग जाएंगे conduction पर क्योंकि वो बैठे नहीं है, क्योंकि वो खड़े हुए हैं लेकिन भाग भी नहीं सकते क्योंकि भाग सकते होते वो free हो जाते तो यहां पर बनाता मैं diagram वो बैठे भी नहीं है तो यहां नहीं बना रहा, वो भाग नहीं सकते वो खड़े हुए आगे यहां बना रहा हूं याकि almost उनका bond तोडने की energy अनको मिली हुई है bond उनके ठुते हुए हैं तो इसलिए, forbidden energy gap जोती सी Emirate all most उनको मिली है है तो उनका energy level बाकी बैठे हो electron से तो जाद है अब मैंने आपको इस थिकाया था कि electron जब fill करते है energy levels को और highest energy level जो fill होते है उसको क्या बोलते है fermi level intrinsic में ये मेरा fermi level था fermi level यहाँ पर था क्योंकि मेरा आखर electron यहाँ बैठे थे एंड टाइप में fermi level यहाँ shift हो जाता है इस फर्मी लेवल फर्मी लेवल conduction band की तरफ shift हो जाता है यह n-type semiconductor की बात है यह clear है यहाँ तर तो n-type semiconductor में जो fermi level है वो कहाँ shift हो जाता है near to the conduction band अब हलकी से energy मिली हलकी से energy मिलके यहाँ के electron सबसे पहले भाग गए और अपनी जगह hole भी नहीं छोड़ा क्योंकि यह तो free थे बैठे थोड़ना थे खड़े हुए थे यह सी थोड़ना होए थे वो electron तीन तो भागे भागे और साथ में नहीं फिर से एक बार तो यह hole हो गया तो तीन electron यहां से आगे तीन यहां कितने हो गए छे तीन यहां से भागे तीन नीचे से लेके आया हूं छे तो छे electron हो गए और है निए केस, electron की जो quantity है conduction band की वो holes wells बैंड से ज्याद है तो आज मैं लिख सकता हूं number of electron in conduction band ज्यादा होंगे number of holes in wellence band इसलिए इसको बोलते है n-type semiconductor तो n-type semiconductor में electrons की quantity है ज्यादै as compared to holes यह बाभी बात समेंदे आ रही है यहां तक अब देख लो जो पी टाइप से में कंडुक्टर है उसके अंदर नॉर्मल तो है है एक दो तीन चार पांच छे साथ यह है क्योंकि पी टाइप से में अपने क्या डाले एक के impurity जिसने क्या क्रिएट किया हौल कि जब होल कर नच्छन बैंड में करिएट कि नी होते हैं घूमने-फिरने की जिगा पर कुरसिया नहीं यह तीन डोपेंट डाले उन्हें तीन होल्स क्रिएट किये मदब आप इमेजन कर सकते हैं कि एक क्लास के अंदर अगर डोपेंट आ जाए और आप तो बैठी बैठे हो तो एक सीट मेरे को बाहर लगानी पड़ेगी ताकि वह उसका जो एक सीट मिल जाए ताकि आप लोग वह जाके बैठ सकें कि जो बहुत बैठेंगे तो फॉर्ड नर्जी गयाप का गया हो जाएगा थोड़ा सा घट जाएगा तो भागना असान हो जाएगा तो जो होल्स हैं वह कंडक्शन मैं में नहीं होते वह वैलेस मैंड के थोड़े ऊपर हो गए ताकि फॉर्ड बिदन नर् हो जाता है ऐंड टाइप में फर्मी लेवल काफी उपर जाता है तो यह लिखेंगे अब अगर अपने अनर्जी दी और इनर्जी से आपके एलेक्टोन उपर भाग गए तो सोचो ये वह गया एक ये भाग गया दो ये भाग गए तीन अपनी जिगा क्या छोड़ गए होल अब तीन होल तो पहली पड़े हुए थे, तीन और होगे, कितने होगे, छे होल और तीन इलेक्ट्रॉन, तो P टाइप के अंदर होल की क्वांटिटी ज्यादा होती है, तो होल क्रेंट जादा होगा, इलेक्ट्रोनिक करेंट से, तो intrinsic semiconductor में बराबर बराबर होते है, number of electrons and holes, N टाइप में electrons जाद है, होल कर थांफ में, P टाइप में holes जाद है, एलेक्ट्रॉन कर था, तो इस concept को तो हमने अगली पार करने ही करना है, यही से continue होना है, एक question आता है paper में and type semiconductor में पाउन तु इलेक्टरोन डोनेट किया गया तो overall charge क्या एंट टेयप सहें अमिकनदक्टर का negative and type semiconductor negative हुता है den टे क्याए एक्स्टा electron का उसके पास के न नित्रल होता है कि I n-type semiconductor is neutral he type semiconductor is neutral बो layer इनके उपर extra charge extra sonk ontki वेसे charge नहीं आता यह neutral होते हैं क्यों आप imagine करें आप सब सिलिकोन-silिकोन-silिकॉन-सिलिकोन के the Low कि यह अचलो मैं माफंलो एक बाओकलो पokerण आडने मैं आपसे पूछा में कठे हैं यह गर वा लेैरन तो मैंने आप से इसे पूछा कि अब इक रटे बीचते और मैंने आप से पूछा आप शीलीकॉन की हुआ क्या यू reps हे न्यूटर लो आपने का ठीक है ये में पास चार एलेक्टर गांद लुक्ल वाक शार था मैं चार और में न्यूटरल लुग कि आपने मुझसे से पूछा से आप निवटर लो आप पेंटाबलेंट हो मैंने का हाँ कि मैं silicon थोड़ी नहूं मैं तो पेंटाबलेंट हूं और मेरेको तो बाइड नेचर मेरे पास कितने इलेक्टॉन होने चाहिए थे 5 तो नेपा तो 5 ही है जो हम यह कठे बैठते हैं डोपि तो silicon के पास 4 होने ही चाहिए, तो हम 4 electron ही है लेक्तिर यावेलेंस, और मेरे pentavalent के पास 5 होने हैं, तो हम सब elektrically neutral है, तो doping करने के बाद भी आपका structure खराब नहीं होता है, वह electrically neutral ही रहता हुआ मैं एक हैं डालो सीलीकॉन करita स्क्राइश्ट नेशर है तो तेन होने के बाद मैं नूटाल हूं और मैं तूमालियों की बैर गले गाल तो मेरा नाम तो ओर वरहाल रहें के स्ट्रक्ट्टुर क्या रहता है झाँ क्या यह पॉइंट यहां तक क्लियर है तो N टाइप भी न्यूट्रल है पी टाइप भी न्यूट्रल है ठीक इसके बाद कॉंटिनू करेंगे